दोस्तों, आज हम परफेक्ट तरीके से मिनी समोसा बनाएँगे। हमेशा लोगों की परेशानी होती है कि उनकी जो समोसे की ऊपरी सतह है वो क्रिस्पी नहीं होती है और जो डिज़ाइन है वो भी परफेक्ट नहीं आती है। तो इस रेसिपी में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊँगी, उनको फॉलो करके आप परफेक्ट क्रिस्पी समोसा घर पे तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले तैयार करेंगे समोसे की STFFING. तो एक पैन में डालेंगे हम चार चम्मच तेल। आप कोई भी खाने वाले तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल गरम हो गया है तो तेल में डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच JEERA, एक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक लहसुन और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से भूनना है। तो चलाते हुए हम इनको भून लेंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमारी भुन गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप मटर। तो मैंने यहाँ पर ये फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच अमचूर पाउडर। और इन सारे मसालों को हमें लो फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। मसाले हमारे भुन गए तो अब हम इसमें डाल देंगे तीन उबले हुए आलू। तो हाथों की मदद से फोड़ते हुए आलूओं को हम डाल देंगे और साथ ही साथ डालेंगे आधा चम्मच नमक। और अब हमें यहाँ पर मसाले और आलू दोनों को चलाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। मसाला यहाँ पर हमारा बन गया है, इसको रख देते हैं हम साइड में। और चलिए अब हम डो तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये दो कप मैदा ली है और मैदा में डालेंगे हम आधा चम्मच नमक और डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई कप तेल। और तेल को मैदे में हमें अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पर आपने जैसा कि देखा कि मैंने दो कप मैदा के लिए एक चौथाई कप तेल लिया है। अगर आपके मैदे में तेल की मात्रा परफेक्ट नहीं होगी तो जो समोसे की ऊपरी लेयर है वो क्रिस्पी नहीं बनेगी, यानी कि खुसखुसी नहीं होगी। और अब हम पानी डालकर यहाँ पर डो तैयार करेंगे। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे, नहीं तो डो लूज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें टाइट डो मलना है। डो यहाँ पर हमारा तैयार हो गया है। इसको रख देते हैं हम लगभग 10 मिनट के लिए फूलने के लिए। 10 मिनट हो गए हैं, डो हमारा तैयार हो गया है। अब हमें इस डो को लगभग एक मिनट तक अच्छे से गूंदना है। डो के कर लेंगे अब हम दो बराबर भाग और इन भागों की हम छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ेंगे। तो बराबर बराबर साइज की हम यहाँ पर लोइयाँ बना लेंगे और इन लोइयों का बनाएँगे हम पेड़ा।
और अब हमें यहाँ पर बेलन की मदद से बेलते हुए ओवल डिज़ाइन की पूड़ी बना के तैयार करनी है। तो हमें यहाँ पर ओवल ही बनाना है, इसको गोल नहीं बेलना है। और अब हम चाकू की मदद से इसके दो बराबर भाग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पूड़ी को बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेला है, हल्का सा मोटा रखा है। ये देखिए, अब हमें यहाँ पर ये जो कटी हुई पूड़ी है इसके किनारे पे पानी लगा देना है और पानी लगाने के बाद दोनों किनारों को पकड़ के इस तरीके से मोड़ देना है। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। तो इसी तरीके से हमें समोसे की डिज़ाइन के लिए समोसे की लेयर को मोड़ना है। और अब हम आधा चम्मच SFFING लेंगे और SFFING को अंगूठे की मदद से दबाते हुए अच्छे से भरेंगे और ऊपर की सतह पे भी थोड़ा सा पानी लगाएँगे। और अब हमें ये देखिए इस तरीके से समोसे को बंद कर देना है। पानी लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर आप पानी नहीं लगाएँगे तो तलते समय समोसा खुल जाएगा। तो इस तरीके से दबाने के बाद अभी यहाँ पर ये समोसा पूरी तरीके से नहीं बना है, इसको देंगे हम सुंदर सी डिज़ाइन। तो पीछे की तरफ लगाएँगे थोड़ा सा पानी और दोनों कॉर्नर को हम दबाते हुए अच्छे से चिपकाएँगे और नीचे की तरफ हमें अच्छे से दबा देना है। ऐसा करने से समोसे की जो डिज़ाइन है देखने में अच्छी भी लगती है और तलते समय ये फटते नहीं है। इसी तरीके से मैंने चार, पाँच, छः बहुत सारे समोसे बना के रख लिए हैं और अब हम इनको रखेंगे फ्रीज़र में लगभग एक घंटे के लिए। एक घंटा हो गया है, मैंने समोसों को फ्रीज़र से बाहर निकाल लिया है। आप बहुत सारे समोसे एक बार में बनाकर फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं। एक हफ्ते तक चलते हैं, जब भी आपका मन करे निकाल कर तलकर इनको आप खा सकते हैं। समोसों को तलने के लिए मैंने तेल को कर लिया है गरम और गरम तेल में हम समोसों को डाल देंगे। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि समोसे के लिए जो तेल है बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, हल्का सा इसको गरम करना है। अगर आप इनको ज़्यादा गरम तेल में डालकर तलेंगे तो ऊपर की लेयर क्रिस्पी नहीं बनेगी और समोसे खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। और समोसों को हमें उलटते पलटते हुए लो फ्लेम पे तलना है। समोसों को तलते तलते पूरा पंद्रह मिनट हो चुका है और समोसे यहाँ पर हमारे तल गए हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो इनको निकाल लेंगे हम तेल से बाहर। दोस्तों ये हो गए हैं हमारे एकदम क्रिस्पी समोसे खाने के लिए तैयार। इनको सर्व कीजिए आप हरी चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ, जिसके साथ भी आपको अच्छे लगे उनके साथ इन समोसों को आप खा सकते हैं। और आप देख सकते हैं इनकी जो लेयर है कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। इनको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।